आप अलग हो गए?
नहीं, ऐसा तो कोई सूचना नहीं है कि हम अलग हो गए हैं। हम तो छः तारीख को जिस तरह का समाजवादी पार्टी कार्यालय से फ़ोन आया था कि आ, सब सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी और जयंत चौधरी जी की पार्टी के साथ संयुक्त बैठक होगी और आपको सात तारीख को पाँच बजे पहुंचना है समाजवादी कार्यालय पर। हम लोग उसके तैयारी में अपने विधायकों को सूचना देने लगे। उधर से ये खबर आने लगी कि नहीं, सभी लोग अपने अपने विधायकों को सूचना दे दीजिए। हम लोगों के विधायक कोई दिल्ली थे तो कोई बनारस में थे, कोई जौनपुर में थे, कोई बलिया में थे। हम लोग सूचना दिए, लेकिन सूचना देने के बाद जब विधायक चल के वहाँ से तैयार हो गए आने के लिए, तो कुछ लोग रास्ते में थे, कुछ लोग घर से निकलने वाले थे। तो ये खबर आई दो घंटे बाद कि नहीं, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी को बैठक में नहीं आना है क्योंकि कार्य ये बैठक कैंसिल हो गया है। तो हम लोगों को लगा कि हो सकता है कि ये बैठक कैंसिल हो गया, कोई वजह रहा होगा, हो सकता है राष्ट्रपति के उम्मीदवार जो यशवंत सिन्हा जी हैं नहीं आ रहे हों तो कार्यक्रम कैंसिल हो गया हो। लेकिन उसके बाद अगले ही दिन वही कार्यक्रम उसी शेड्यूल पर हो रहा है और यह हम लोगों को आ, बता करके कैंसिल करके उसी शेड्यूल पर कर रहे हैं। तब भी हम लोगों को चिंता बढ़ी कि आखिर माननीय अखिलेश यादव जी कर क्या रहे हैं, हमसे किस बात से नाराज है या किस बात से कि हमारे विधायकों को न बुला रहे हैं, न फोन जा रहा है, न कोई सूचना है। और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय ओम प्रकाश राजभर जी को कहा जा रहा है कि बैठक में नहीं आना है, कैंसिल हो गया है, तो फिर उसके बाद ही बैठक हो रही है। तो ये समाजवादी पार्टी के माननीय अखिलेश यादव जी बताएंगे कि वो अपने हमारे विधायकों का वोट लेना चाहते हैं कि नहीं लेना चाहते। एक तरफ जयंत चौधरी साहब बैठे हैं, दूसरी तरफ माननीय अखिलेश यादव बैठे हैं और हमारे बड़े पार्टनर हैं पूर्वांचल के, वो, वो पश्चिम के, हम पूर्वांचल के हैं, दो ही तो अलायंस उनके बेहतर थे। आप हमको क्यों नहीं बुलाए, यह बात उनको बतानी चाहिए कि आपको क्या वजह थी। या ये वजह थी कि माननीय ओम प्रकाश राजभर ने कह दिया कि आपको एसी से निकल करके क्षेत्र में जानी चाहिए, क्या इस वजह से हमको नहीं बुला रहे हैं? हम तो नहीं चाहते हैं ना कि हम गठबंधन से अलग हो जाएं। माननीय अखिलेश यादव जी, हम तो चाहते हैं कि 2024 में बेहतर प्रदर्शन करें, बेहतर काम करें और हम लोग मिल करके काम करें।
पर आपकी पार्टी के अध्यक्ष और आपके पिताजी इस वक्त जब आप मेरे साथ डिबेट कर रहे हो, मुख्यमंत्री आवास पर भोजन कर रहे हैं।
नहीं, भोजन करना बुरी बात नहीं है। शिष्टाचार में अगर आ, कोई अगर व्यक्ति नहीं नहीं सपोर्ट की देखिए क्या होता है कि आप भी डिनर में जा सकते हैं, कहीं भी सार्वजनिक सभी लोग डिनर में जाते हैं।
अरे एनडीए को सपोर्ट देने गए, आप कह रहे हैं शिष्टाचार है।
ऐसा नहीं होता है कि डिनर में जाने के बाद ऐसी पुष्टि हो गई कि वहां वो पहुंच गए हैं।
अरे हम लोग को कौन डिनर को पूछता है, आप तो बुलाते नहीं हो, दूसरा कोई क्या बुलाएगा?
<laughs> अरे नहीं, ऐसा नहीं, आप सबको बुलाया जाता है डिनर में, शिष्टाचार सबके साथ होता है। हाँ, ये है कि प्रदेश की राजनीति, देश की राजनीति जिस दिशा में जा रही है उस दिशा में अगर कहीं से ये होता है कि नहीं माननीय ओम प्रकाश राजभर जी
तो क्या राष्ट्रपति के चुनाव में S B S P NDA के कैंडिडेट द्रौपदी मुर्मू को सपोर्ट कर रही है?
जी देखिए, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी आज भी ये बहुत मजबूती से कह रही है कि माननीय अखिलेश यादव जी जो फैसला लेंगे माननीय ओम प्रकाश राजभर जी उसी दिशा में काम करेंगे।
तो ओम प्रकाश राजभर जी इस वक्त मुख्यमंत्री आवास पर क्या कर रहे हैं?
तो डिनर में जाने से क्या मतलब होता है?
तो इसका मतलब आप सपोर्ट करना होता है, इसका मतलब आप दो नाव पे क्यों सवारी कर रहे हो, एक तरफ करो, या तो इधर दिस साइड और दैट साइड.
डिनर में नहीं नहीं सपोर्ट का नहीं होता है। सपोर्ट तो आपको जब वोटिंग
ये क्या है कि अखिलेश यादव भी बुला लें, और बीजेपी भी बुला ले, ये क्यों?
नहीं, मैं हम अच्छा ये बताइए, तो नहीं नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि माननीय अखिलेश यादव जी ये बताएं कि कल की बैठक में जब वो राष्ट्रपति के उम्मीदवार आए तो माननीय ओम प्रकाश राजभर जी को क्यों नहीं बुलाए?
खुला कहो। आप उनके बारे में अनुचित टिप्पणी करते हैं, इसलिए उन्होंने आपको नहीं बुलाया, बात खत्म।
म, मतलब सच बात बोलना उनके लिए बुरी बात है।
हाँ, तो इसीलिए तो कह रहे हैं कि आज फाइनल अपना डिपार्चर लिखो।
नहीं नहीं, हम तो हम क्यों कहें कि हम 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 अलग हो जाएं? माननीय अखिलेश यादव जी को अगर माननीय ओम प्रकाश राजभर जी का सलाह नहीं समझ में आ रहा है या उनकी विचारधारा नहीं समझ में आ रही है, न उनकी सोच समझ में आ रही,
तो भाई उन्होंने खुलकर कह दिया ना कि समाजवादी पार्टी को किसी की सलाह, किसी की, किसी की मतलब किसी की सलाह की जरूरत नहीं है।
नाम तो नहीं ना लिया उन्होंने कि माननीय ओम प्रकाश राजभर के सलाह की जरूरत नहीं है।
सवाल ओम प्रकाश राजभर के नाम को लेकर ही पत्रकार ने किया था।
हाँ, तो वो अब वो बताएंगे कि वो अगर हमारे हमारे
अब आप चाहते हो कि वल्दियत के साथ बोलें तो नहीं हो सकता ना।
नहीं नहीं, समाजवादी पार्टी माननीय अखिलेश यादव जी ये बता दें कि जो कल की बैठक हुई थी, हम तो खुले दिल से चाहते हैं।
अच्छा छोड़ो ये सब, अपना स्टेटस बताओ, आप समाजवादी अलायंस में हो या फिर एनडीए के साथ?
हम तो अभी समाजवादी पार्टी गठबंधन में हैं, आने वाले 2024 में भी हम उनके साथ रहना चाहते हैं।
तो फिर एनडीए के खेमे में क्या कर रहे हो?
देखिए, देश देश के देश के बहुत आ,
अच्छा, अभी हीरो वाजपेयी कह रहे थे कि आपकी कोई आत्मा है वो जग गई है।
नहीं, देखिए क्या होता है कि राजनीति में हमेशा
ये कौन सी वाली जगी है? मतलब दो तीन रखते हो क्या? कभी ये जगी कभी वो जगी, कौन सी वाली जगी है अभी?
खाना खाने वाले जगी है। नहीं नहीं, कोई ऐसी आत्मा नहीं जगी है, कोई ऐसी आत्मा नहीं जगी है। अभी हम सब लोग एक हैं, हम लोग एक साथ काम करना चाहते हैं। आगे हम लोग चाहते हैं कि हम लोग मिलकर काम करें।
अच्छा, सच से पर्दा उठाएंगे, VIRENDRA SINGH आ गए, वो सब जानकारी इकट्ठा।